हेलो दोस्तों, आज के इस video में हम आपको बताने वाले हैं कि Instagram के न्यू अपडेट के बारे में। जो Instagram में न्यू अपडेट आया है उसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं। जो न्यू अपडेट आया है threads का, उसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं कि threads क्या है। तो चलिए हम आपको बताते हैं। पहले हम अपना Instagram ऑन कर लेंगे, फिर आपका ऐसा पेज ओपन होगा, फिर अपने प्रोफाइल पे जाएंगे, फिर आपका ऐसा पेज ओपन होगा, फिर यहाँ पे थ्री लाइंस दिख रही होंगी, उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए न्यू अपडेट, जो न्यू फीचर आया है threads, इस पर क्लिक करेंगे। देखिए ऐसे पेज ओपन हो गया। देखिए ये है threads, तो ये सेम टू सेम ट्विटर की तरह है। जैसे ट्विटर में फीचर सेम है वैसे ही इसमें भी है, एकदम दोनों में कोई अंतर नहीं है। एट्टी परसेंट पूरे पूरा सेम है। देखिए यहाँ पे हमारा यूज़र नेम भी आ गया है जो Instagram में है जैसे। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे गेट threads करेंगे।
देखिए गेट threads पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर रिक्वेस्ट का ऑप्शन आएगा।
देखिए
रिक्वेस्ट पे क्लिक करके उसके बाद हम ये app को डाउनलोड करेंगे। ठीक है,
देखिए प्ले स्टोर में आ गया। यहाँ से आप इस app को डाउनलोड कर लीजिए, इंस्टॉल कर लीजिए। हम इंस्टॉल कर लेते हैं। सेम टू सेम जैसे आपका ट्विटर अकाउंट में जैसे होता है फीचर्स वैसे ही सेम है। ये न्यू अपडेट आया है दोस्तों। देखिए हमारा इंस्टॉल हो रहा है। देखिए दोस्तों हमारा app डाउनलोड हो चुका है। उसके बाद ओपन करेंगे। जैसे आप Instagram को, जैसे आपका फेसबुक है, फेसबुक का ही आईडी से आप Instagram लॉगिन कर लेते हैं, वैसे ही इसमें भी आप Instagram के आईडी से इस app को लॉगिन कर सकते हैं। देखिए हमारा Instagram का यूज़र नेम यहाँ पे आ चुका है। अब दूसरे अकाउंट से इसको ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ पे स्विच टू अकाउंट कर लेंगे, नहीं तो आपका Instagram का यूज़र नेम से ही आपका यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा। तो हम Instagram से ही लॉगिन करेंगे। तो यहाँ पे Instagram आ गया है, Instagram का यूज़र नेम आ गया है, हम यहीं से कर लेते हैं। तो इस पर क्लिक करेंगे।
देखिए उसका यहाँ पे यहाँ पे इंपोर्ट फ्रॉम इंस्टा, यहाँ पे लिंक है, बायो, आपका यूज़र नेम सब सेम है, तो यहाँ पे इंपोर्ट फ्रॉम Instagram कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे हम। उसके बाद यहाँ पे देखिए आप अपने प्रोफाइल को पब्लिक रखना चाहते हैं या प्राइवेट रखना चाहते हैं। तो हमारा Instagram का अकाउंट पब्लिक ही है तो हम पब्लिक ही रखेंगे। जैसे ट्विटर का अकाउंट भी हम लोग का पब्लिक ही है तो उस पे तो इस पर भी हम पब्लिक ही रखेंगे, क्योंकि सेम ट्विटर की तरह है। देखिए यहाँ पे जो जो आपके Instagram के फॉलोअर्स होंगे सब यहाँ पे आ जाएंगे। जिसको जिसको आपको फॉलो करना है उसको उसको आप फॉलो कर सकते हैं। तो उसके बाद यहाँ पे फॉलो फॉलो ऑल कर दिए हम। उसके बाद यहाँ पे देखिए, उसके बाद यहाँ पे जॉइन threads पे क्लिक कर देंगे। देखिए सेम आपके जैसे ट्विटर में जैसे पेज आते हैं होम पेज, वैसे ही सेम इस threads में भी हैं। सेम देखिए एकदम सेम टू सेम वैसे ही हैं। देखिए आपका Instagram का आईडी से यहाँ पे लॉगिन हो चुका है। यहाँ पे शेयर प्रोफाइल कर सकते हैं, यहाँ पे एडिट प्रोफाइल कर सकते हैं, कुछ चेंज करना है तो उस पर चेंज कर सकते हैं दोस्तों। अब वेरीफाइड का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे देखिए यहाँ पे वेरीफाइड का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे मेंशन का आएगा। ऐसे आप देखिए इतने सारे हमारे, देखिए इतने सारे हमारे फॉलोअर्स भी आने लगे हैं। इसको कंफर्म कर सकते हैं, कंफर्म कर लीजिए। देखिए यहाँ से आप स्टार्ट ए threads, यहाँ पे आप पोस्ट कर सकते हैं, कुछ भी लिख कर यहाँ पे पोस्ट कर दीजिए। तो ये न्यू अपडेट आया है दोस्तों, ये Instagram का ही न्यू अपडेट है threads का, बहुत ही ये न्यू है, बहुत ही न्यू अपडेट है threads का, Instagram का ही है। सेम टू सेम जैसे ट्विटर में है होता है वैसे ही है, जैसे होम पेज ट्विटर में होता है वैसे ही होम पेज इसमें भी है। सेम टू सेम फीचर्स हैं, जैसे आप ट्विटर चलाते हैं वैसे ही ये भी है। ये न्यू अपडेट आया है।
होप हमारा video आपको पसंद आया होगा और आपको समझ में भी आया होगा कि ये threads है क्या। आप बहुत कंफ्यूज होंगे कि Instagram में क्या न्यू अपडेट आया, क्या फीचर आया जो हम लोग को नहीं पता है। तो इस video से आपको नॉलेज मिला होगा कि threads है क्या। तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको ये video समझ में आई और आई या नहीं, और प्लीज़ हमें कमेंट में बताइए कि आप threads app को डाउनलोड किए हैं या नहीं, कैसा लगा आपको threads app, प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो चलिए हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट video में। Thanks for watching this video.